पूरा मामला दच्छन ठाने के अट्टा वाले महलेका है जहां एक मकान स्वामी अपना मकान तोड रहा है वहीं मकान के नीचे दो दुकानदार मौजूद हैं जिसमें एक चूडी की दुकान करता है और एक दुकानदार दरजी का काम कर अपने परिवार का भरन पोशन करता ह पिछले 65 वर्सों से यह दुकांदार उस दुकान में मौजूद है जहां मकान स्वामी राजू जेन ने राध ही रात में मकान तोड़ना शुरू कर दिया और इसकी भनक दुकांदारों को भी नहीं चलने दी इतना ही नहीं जब दुकांदारों को पता चला कि मकान स्वामी उनकी दुकान को तोड़ रहा है तो वो सुबह अपनी दुकान पर पहुँचा जहां तोड़ फोड़ की जा रही थी जब पीडित दुकानदार ने इसका विरोध किया तो मकान स्वामी ने अपने गुर्गों सहिद पीडित दुकानदार को जान से मारने की धंकी देने लगा जब पीडित अपनी शिकायत लेकर थाने पहुँचा तो वहां से भी उसे भगा दिया गया फिल्हाल पीडित दुकानदार ने मकान स्वामी राजू के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है वहीं पीडित सोनुजैन ने पुलिस पर मिली भगत का रूप लगाते हुए बताया कि पुलिस जान कर कारिवाही नहीं कर रही है वहीं पीडित पुलिस चोकी और ठाने के चक्कर लगा रहा है अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या पुलिस उस दुकानदार को निया एतला पाएगी या नहीं पुलिस के पास गई थे वहां कोई सुनवाई नहीं हुई यह क्या बोल गया एक सुबारा से भी आई थे वह यहां पर मिला नहीं था लेकिन देखके वो भी चले गई क्या आपको फेले का आदेश दिया नहीं कोई आधेश नहीं कुछ नहीं कह जिया आपके बिना मौजुदकी में पता चला कि आपकी दुकान तोड़ती है जब हम दुपार को इसमें आय थे जब देखा था जब देखा था कि दुपान तोड़ दी है कितने लोग से करीब तोड़ दी है अपने लेबर से काम करा रहे हैं और उसने चाड़ के खुद तोड़ी है राजू नो को तोड़ी है अगर आप यह वीडियो फेस्बूबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पर पेज को फॉलो किजिए और अगर आप यह वीडियो यूद्उब पर देखा जय करना है आखिर कितना है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के एक दिन का खर्च सिंधियों परिवार की संपत्ती के बाले में जानकर अमबानी और अडानी के भी होश फाक्ता हो जाएगे क्या आप जानते हैं कि RBI पुराने और कटी फटे नोटों का क्या करता है और अगर अंत्रिक्ष में किसी अंत्रिक्ष यात्री की मौट हो जाए तो उसके डिट बोडी के साथ क्या किया जाता है ऐसे ही इंटरेस्टी और मज़दाग फेक्स और न्यूस पढ़ने के लिए KIA News Lab डाउनलोड केजे